मैंने हमेशा अपनी जिन्दगी की साथ समझोता किया दूसरों की लिए अपनी खुशी दाओ पे लगा दी लेकिन अब मैं अपनी लिए जीना चाहती हूँ अपनी लिए जीना कोई पाप तो नहीं हाँ मैं कोई पाप नहीं कर रही कर आदाब क्राइम पिट्रोल सतर के आज के एपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब का स्वागत करता हूँ नाकाम रिष्टे वो नासूर होते हैं जो जब चुपते हैं तो सेहने की दवा भी नहीं मिलती लेकिन जिन्दगी को एक दर्द मानकर जीते चले जाना भी एक भूल है और वो चुपी भी एक जहर है जो हमसे बोलने का साहस चीन लेती है ये केस भी इसी डगमगाते साहस से जुड़ा था जिसको आवास की जरूरत थी लेकिन गुनेगार इतना बेख़ौफ था जिसने कई जिन्दगीों को खामोश कर दिया कियार से समझा रहा हूं तरी समझ मैं नहीं आ रहा है मुझा मत मारो प्लीज मैं मैं हाथ चोड़ दियो अहीं दो मारो मत प्लीज मिछ चोड़ दो पनल थी मारो तो पैसे नहीं है प्न बौल थी मसर चोड़ का 2527 2527 मैं खुली आखों से एक डरावना सपना देख रहे थी पेरे चारों और नरक था पापा बोलते थे मैं भाग्यवान हूँ पर दुर्भाग के मेरे माथें पे लिखा था मेरा चैरा रोज मुझसे सवाल करता मैं किसके लिए सच रही हूँ पर बिन बोले मैं उस लिबाज में रंग जाती जो चार दिवारे में सजा और समाज में समाज में औरत की मजबूरी बन जाता है तु अफी तक नाराज मुझसे अच्छा सोरी नाव तुझे पता है ना मैं बुरा हादमी नहीं हूँ मेरा नशा बुरा है मेरी फैक्टरी बंधना हुई होती ना तु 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 मेडम आज रेट हो गया हाँ चलो आइन साथ की सेहना भी किसी गुना से कम नहीं होता कुझे इस बात का भी आहसास था लेकिन मैंने एक जलते चिराग की रोशनी की नीचे का अंधेरा चुल लिया था यह लगा था एक लॉयर के साथ काम करते हुए भी मैं अपने साथ कभी इंसाफ नहीं कर पाई अरे नहीं नहीं चिल्पी ओर्द का मामला बहुत रिस्की रहेगा से बचना भी तो है हमको मैं तुम्हें बाद में कॉल करता हूँ यह तरह आने का टाइम है पुरे एक गंटे लेट है तू अजकी सेलरी कटे की तरी शर्वी सर्वी रे वखील यह दे बूले दातने आरे मानिक भाई को सहजा दे चुडाएगा रे साथ साल की सहजा सुना दी कोरटने अरे भाई मैं मानिक भाई की आप जबानत करवा दोगगा रिचप आपड़ी बूच, अठागी से उड़तना हमें अमने जो तुझे पांचलाज रुपरे पीजदी थे ना तो वापिस कर वर्ना ओ भाई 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 देखो मेरे पास अभी पैसे नहीं है लेकिन मेरे लिए नाष्टाना बनाना पड़े इसलिए जोगिं से लेट आते हो ना जॉब तो तुमसे होती नहीं है कम से कम किचन ही समभालिया करो अमीन मैं दोस्टे नौकरे की बात करने किया था ऐसे जोगिं के कपड़ों में हो जोगिं के बाद ही मिला तुम बस रहने दोग तुमसे कोई काम नहीं हो सकता तुमसे कोई काम नहीं हो सकता तुमने मुझसे निकाभी बस इसलिए किया ना था कि मैं कमा और तुम घर बटकर खाओ हाँ बस फंद्रा मिनिट में पॉस्च रही हूं है नहीं और लेट नहीं होगा सर मैं आ रही हूं हाँ कि हैना दुमसे काम अ वर वाद रही हूं है युमसे कोई बस्वक्ता 500 रुपया, इतना ही है मेरे बास लगता है तुम्हारे पड़ी को बनाना पड़ेगा ठीक है, बता दो तो मैं तुम्हारे बारे में अभी के भी पूलिस को बता दो हाँ, पूलिस को बताएगे? क्या सर्थ, छोड़े में थे, एक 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 छोड़े एक एक वैक वा लाथएगा लिएग में वी को आफफ़े मेरी बीवी रेनु कहा है, कल से फोन नहीं लग रहा है, पता कीजेना कहा है आखरी बर कब देखा है, कल सुबह जब वो ओफिस कही थी सर श्रीवम, नाश्ते में आलो पराथे बनाए हुए और लंच के लिए दाल राइस, याज से खा ले ना तुम तुम मेरे लिए चिकन बनाने वाली थी, ना? श्री, लेट हो रहा अफिस के लिए मेरा आट को बना दूंगी चिकन, पक्का कोई बात नहीं सुनू, सुनू, सुनु, सुनू, सुनू, सुनू… लिए, क्या हुआ? रेनुकाय के आफिस में पता नहीं किया वो सर आफिस मतलब मुझे मालूम नहीं सर आफिस कहा है उसका क्या तुम्हें यह नहीं पता कि तुम्हारी बीवी कहां काम करती है नहीं सर वो तीन-चार मेंने पहले ही काम शुरू किया था उसमें काम करती है वो सरे एक वकील के पास काम करती है इससे ज्यादा रेनुका ने कुछ बता है नहीं काम करता है चामती हूं क्या चल रहा है तुम्हारे अंतर लेकिन अब ही साफ कर देती हो वो कलीग है मेरा आमीन मेने तुम से कुछ कहा तुम सफाई दे रही हूं पर एक बात बताओ तुम जब सुभा गर से गई थी तुमने सुट पहना हुआ था वापसी में ये हाँ वो शापिंग की मैंने कैसे का प्रे नहीं पहन सकती है मैं अभी तुम अच्छे से जानती हो मैंने कभी भी तुम पर कोई रोग टोग नहीं लगाई है लेकिन आप शक करने लगे हो तुम मेरे उपर शादा आप तुम्हारे लिए अपने घर वालों को छोड़कर आई करने तुम्हारे नहीं को जोड़नेंगे हैं अम यहां बैठागे हैं अरुब बैठो हम कोशिश कर रहे हैं चुब बैठा आम अम रिपोर्ट लिख वाकर दो दिन से कह रहे हैं कल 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 अब आईगा आपका को लेए शीवन दो दिन पहले अपनी बीवी रेनुका की मिसिंग जितना इपनी बीवी के लिए दिखा रहा है असल में कहानी पुरी उल्टी है इसके पड़ोस ने कहा कि एशराप पीक अपनी बीवी से जगड़ा गरता है तो तुम्हें लग रहा है कि अपनी बीवी को गाइब ग्या होगा तो अभी कुछ कह नहीं सकते हैं तेकि रेनुका क होने का करो अपसे ही पता चल्या शिवब ने थो व्हीं किया आपको गया लगता है शीवन कुछ फासर भगवान नं को अज़ खुपा झार बशक recompile सेने में बिलkapous नहीं थे ईविज्म यह नहीं चानता है कि अपलोगों को अंदाजा है कि उसका office rat Sir, इसके बारे में उसने घभी कुछ नहीं पता है Come on पती तो पती, जोरुका की मा और भाई को भी नहीं पता कि रेनुका कहां काम करती थी जी सर, सरु रेनुका के कॉल रेकॉर्ड जल्दी आ जाएगा शुम्फूली उसके उसके कुछ लीड़ी मिल जाए कि अब वांता हूं शराप पीता हूं कभी कभी रेनुका से जगड़ा भी होता भा पर रेनुका के बारे मैं कभी गलत नी सोचा सब तो इसादा चलाक मत बन अ रेनुका की मा वाई का नहीं गया है रेनुका को सर्वाज कल मजेब से अलका हूना तो मेरे चेटित्र को भी हलके मिलेते हैं सु अ हलो बाभी जन, कैसे ही आप? जी मैं जुबेर, शादाप का दोस्त आप भूल गया पर बड़े पर मुझे भी इन्वेट के ता शादाप ने हाँ लेकिन आप यहाँ कैसे है? वो एक जगा पर शादाप के लिए जोग की बात की थे मैंने लिए उसको नंबर मिला, उसको नंबर नहीं लगारा, कहा है वो? वो एक्चली जुबेर, शादाप तो कई दिनों से मिसिंग है शादाप मिसिंग है? हाँ, पुलस में भी कंप्लेंड की लेकिन अभी तक कुछ पता ही नहीं चला आमिन, तुम मेरा फोन कट क्यूं कर रही हूँ, कब से फोन कर रहा हूँ तुम्हें? गाड़ी लोबी में ले आओ, चली जुल्दी चलो अच्छा, जुबेर, अभी मुझे जरूरी काम से जाना है लेकिन अगर तुम्हें कुछ भी मालूम चलता है ना तो प्लीज मुझे बता हूँ चलो, लेकर अच्छा तुबेर, चेट लेवल पे मैंने रुनिंग के लिए कितने अवाड देते हैं जिंदगी के रेस में में बोट इसे चुटिया यार कैसी बात कर रहा है यार तुझे पता है अगर तुझे अच्छा नहीं हो तो तुझ भूँ अच्छा हो तुझे लड़की के लिए मैं अपने घरवालों से लड़ गया अब जिस लड़की नहीं मुझे दुश्कार की अठीक है कि मुझे यहां बेज़ो अठीक होके कुछ लोग गुजर रहे थे वहने बॉड़ी को दिखके हमी इंफर्म किया तर्या ही है यह कटा हुआ सिर्ट रेनों का की चहरे से मैच कर जाए पर वहां बैग में दो कटे हुए हाथ भी मिले कर दो कर दो किसी किसके साथ जो नाच के टुक्ड़े करती है सरमारी टीम आसपास चेक करें लिए अब तक बॉड़ी का कोई दूसरा हिस्सा नहीं है सर यह दोनों हाथ इस बैग में तो सकते सिर भी इसी बैग में रहा हूँ किसी वज़े से बाहर आ गया हूँ बंधन सिमेंट यह मटर जरूर किसी के सुक्शन साइब कि अपर बिल्डिंग मैटीरियल गोडान के आसपास किया है आसपास पता करो कुसाच परो सर इसके लावा ये भी पता चला है कि तीन दिन पहले रेनुका का फोन नंद विहार एरा में स्विच आफ हुआ है उसी तिन करीब 11.30 बजे उसे नंद विहार की PCO से कॉल किया गया सर मैंने मनिशा को स्विच पे बेजा था यह नहीं पता चल पाया कि वो फोन किस ने किया था नहीं वहां कोई CCTV काम रहा था तो सकता है रेनुका को फोन करके नंद विहार बुलाया गया हो यहां से लेकर नंद विहार तक काहिरे आप अच्छे से स्कैन करें जी सर्व शर्मा जेनुका के ओफिस का पता चला उसके पती नहीं कहा था कि वो किसी लॉयर के बस काम करता है उसके कॉल रेकॉर्ड में एक लॉयर का नंबर मिला है सुबोध मिश्रा वो दुमिश्रा सुबोध मिश्रा सुबोध मिश्रा मनिश्रा बोलो सर्रेनुका के घर के पास एक अटोस्टेंट से पता चला है कि वो अक्सर एक शंभू नाम के आदमी के आदमी के आटो में ओफिस आय जाय करती थी तुम मिली उस आटो आले से सर वो अभी आटोस्टेंट पर नहीं मिला पता करो वो कहा है वोलो का पापा बोलते थी मैं भाग्यवान हूँ पर दुरभाग्य मेरे मातें पे लिखा था अब हातों की लकीरों के बहुरों से नहीं जीना था मुझे अपने पैरों पे खड़ा होना था और मेरे जैसे और जब भी साहज जुटाने का सूचती है यू ही नोच लिजाती है काट दी जाती है अरे बाई तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे इससे जादा मैं तुमें पैसे नहीं दे सकता हाँ अब मैं तुम्हें बाग में कॉन करता अरे जिंदल साब कैसे आना हुआ है क्या बात है सभजी जब भी हम मिलते हैं गरतकारनों सी मिलते हैं पिछडी बार भी जब आपसे मुलागात हुई थी तो आप एक क्रिमिनल को डिफेंड करने की कोशिश करें अरे सर, अपने क्लाइंट को डिफेंड करना यह तो पेशा है मीरा रेनुका को आप जानती ही हुँग हाँ हाँ, हाँ, रेनुका टाइपिस है मेरी लेकिन बहुत दिनों से ओफिस नहीं आ रही है हुग रेनुका के पती ने हमें बताया कि रेनुका 10 अगस्त को यहां आपके ओफिस आने के लिए निखली थी और उसके बाद हमें उसकी लाश में क्या? रेनुका के लाश? 10 अगस्त को रेनुका यहां आपके ओफिस आई थी नहीं सर, 10 अगस से ही उसने अना बन कर दिया तो, आफिन. 10 अगस को सभा 10 वचे अपने रेनुका को फोन किया था. फोन किया था? हाँ, याद आगया सर, मैंने उसको फोन किया था. तुझे बालूं थारो, रेनुका, कि आज तुझे कितना इंपॉर्णन केस है, मगर तो आज भी लेट हो गई? हाँ, बस 15 मिनिट में पहुच रही हूं है, नहीं नहीं और लेट नहीं होगा, सर, मैं आ रही हूं है. मैं तो वेट करता रहा गया, सर, मगर वो आफिस नहीं पहुची, और उसके बाद उसका फोन भी बंद आने लग गया, तो मुझे कुछ ठीक नहीं लगा, मगर क्या है ना, उसके हस्बंड का मिरे पास नबर भी नहीं था, तो मैं, कमाल है, अब रेनुका के घरवालों के ब कि जानकर कि इसका मल रहो होगे, कौन कर सकता ऐसा किसी परशक है आपको, सर, लूग आइडिया, इस सुबद को सालों से जानता हूं, इसने कभी भी अपने ओफिस के अंदर या बार सेची डीवी नहीं लग वाया, और ओफिस भी इसने एक अलग ठरक जगे पकोला है, गलत अब इसी की तेगनाव का शिकार में शुबध की रिसेंट एक्रिवीडिस का पता करो और शॉटे वाले पे इन असराख को दस अगस को उसका उटो नंद विहार में देखा गया था जहां पर रिनुका का फॉन बंद वाद जी सर, इसके लाबाद ये भी पता चला है कि क्या ये और इतने जन से चिकन खाना चिकन खाना है समझ मनी आता तरी चिकन मुफ्त का नहीं आता तुम्हारे शराब के वज़े से घर में पैसे नहीं है अब ये घर का समान बेच के तुम्हारे लिए चिकन लाओ किया नहीं सर ये शादाब नहीं है ये बॉड़ी हमें उस एरिया के पास मेले है जहां पे शादाब का फोन आखरी बर बंद हुआ था माना कि लाश का चेहरे पहचानना थोड़ा मुश्किल है लेकिन लाश के राइट लैग पे सरजरी के मांक्स है क्या शादाब की बॉड़ी पे असे कुछ मांक्स थे नहीं सर पर इसकी पीट पर अजादाब शादाब सरचादाब डिप्रेशन में कहीं चला गया है वो मरा नहीं है अब प्लीज उसे ढूंदिये प्लीज सर अज़िए अज़िए हां सर मेरी भी शॉप नंद विहार में ही है लेकिन 10 अगस्तो क्या रेनुका को मुझसे मिले वे बहुत समय हो गया था क्या लगता अपको कौन कर सकता है रेनुका है सब कुछ ना शेवं का कियाधर है उसमें मेरी बहन को इतना मजबूर कर दिया थी कि उसे मार खाके भी हमारे पास उसके लिए पैसे मांगने आती थी मैंने बोल दिया उसे वो दुबारा पैसे नहीं मांगी अरे पर मेरे पास पैसे होने चाहिए ना देने के लिए अब 20-25 अजार की बात होती तो मैं दे देता लेकिन 30 लाग अब जितने पैसे है आपके पास उतना ही दे दो चलेगा सर वो शिवं को लेकर इतना ड़ी होई कि कुछ ना कुछ लेकर जाना ही चाहती थी और शिवं उसको सिर्फ पैसे के लिए परिशान नहीं करता था अब दरसल उन्हें कोई बच्चा नहीं था और इसकी वजा भी वो रेनुका को ही मानता था अब कमी शिवं में थी लेकिन इसकी ले भी वो मेरी बेटी को दोशी जहारा था अब पareना ह्या обहborg भाए जासार को मेरी ने स्टेव में थार लुट तेर मैं इसकी लेक्स करतों हिंदे विजा आपते शुरय रेनुका की मा, रेनुका का भाई कार्तिक इन में से कौन सच बोल रहा था फिलाल इस बात का कोई सुबूत नहीं मिला था लेकिन जिस सिवेंट के गनी बैग में रेनुका की लाश के हिस्से मिले थे पुलिस उसके जरीये भी वो क्राइम सीन ढूडने की कोशिश कर रही थी जहां रेनुका का मडर करके उसके लाश के टुकड़े कर दिया गए रेनुका का बॉस, लॉयर सुबोद मिश्रा और वो आटो वाला शम्भू दोनों पुलिस की रडार में थे वहीं दूसरी तरफ एक शादाब नाम का आदमी भी लापता था जिसका गायब होना भी रहस्यों से भरा हुआ था शम्भू कुछ बोलेगा कि एसी चुपरेगा और शम्भू दस ऑगस्ट की सुबर रेनुका ने तेरा आटो लिया था हाँ साब आटो साब वहीं रोज की तरहा जयांको ऑफिस के बार छोड़ता था लेकिन रेनुका के बस का कहना है कि वो उस गिन ओफिस पहुची ही और जैसा कैसे हो सब सब मैंने तो उनको ऑफिस के भार खुच छोड़ा था और साब मैंने खुद अपनी आखों से देखा तो उनको अफिस के अंदर जाते हुए सर क्राइम सीन का पता करने के लिए हम रेनुका के फोन के आये में नंबर को ट्रेस करने की कोशिश करें तो पता चला कि रेनुका का फोन सुबोत के आफिस के वाइफाई से कनेक्टेड रहा था तो और 10 अगश्ट की सुबक 11 बज़े था उसका फोन सुबोत के आफिस के वाइफाई से कनेक्टेड था तो रेनुका उस दिन आफिस गई थी सलक तो ऐसे रहा है पर सुबोध के कॉल रेकॉर्ट में शिल्पी नाम के लड़की का नंबर मिला है सर ये नंबर भी 10 अगश से बंद है और 10 अगश को इस नंबर की मुबाइल के लोकेशन भी सुबोध के आफिस के एरिया की ही है शिल्पी भी शिल्पी के लिए शिल्पी करेनुखा के मधद से क्लेरिंशन होसा क्या करेक्शन भाचा है यह अप्र आपके चाहलो हाव मैं यह अप्राइब क्या वालती कर दो नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं ग्लास पानी प्लाद अब लाइब अरे शम्हल के मालती क्या थे अगर जाओगी आपसे मैं एक बहुत बड़े मुशीव प्रफित गया थे इसलिए आपसे जूल बलना पड़े घया सर तो 10 अगस्त को रेनुगा तेरे ओफिस आई थी हाँ सर लेकिन सिर्फ 11 बड़े तक ही थी सर वस पंद्रा मिनिट में रिपोर्ट हो जाएगी तुम्हारे पंद्रे मिनिट तो अभी पूरी नहीं होते एक काम करो छोड़ो इसको और जाओ घर नहीं सर मैं दुपारा अज नहीं होगा सर मैं तो मैं जॉब से नहीं निकाल रहा हूँ आज की छुट्टी दे रहा हूँ इसको चोड़ो और जाओ सर मैंने शिल्पी के कारण डेन को चुटी दी थी लेकिन लेकिन अड़ी शिल्पी कोन है शिल्पी मेरी साली है और शिल्पी उसे न ओफिस आने वाले थी सर सर शिल्पी और मेरी रिष्टे का शक मेरी वाइफ को न और जाए इसलिए हम लोग चिप-चिप के मिलते थे थे सर सरब राई इसल्पी अरो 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 इसलिए कम से कम तरवा तो बंद करने दो किसे तो है मिया जाती है? अजिए, थाओभ अहरी अरजी फिरत चे कर दी कॉरट में ऍर में तमरे पैशों कम दो साहा THEREındहा हूँ अ çalış उनिये हां? इकर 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 इँ आ अ्रिया आ जैजिए थाला हुर, फेसर को typ बंदों up लापकर हंगी हमें और मुझसे पैसे मांगते रहते हैं सर और उन्हों इसी तरीके से ने रेनुका को उठाने की कोशिश की जब तक तू बंदुबस्त करेगा ना तब तक थारा यो बंदुबस्त मारे शाहत रहेगा और अगर बंदुबस्त ना हो पाया ना तो हम इसने बेच देंगे ठाले भाई एक नहीं मेरे बात को सुनिये मैं मैं आपके मानिक भाई को जेल से निकलवा सकती हूँ मैं मैं निकलवा सकती हूँ मानिक भाई को कैसे सुवत सर के कहने पर मैंने जमानत के एक ऐसी अर्जी तयार किया जो कोड में रिजेक्ट नहीं होगी कि आरी सूरत देखे एक मोका और दे रहा हूं तो इस बार भी जमानत ना हुई ना तो तुम दोनों जब तो जाओगे संजी तो यह बात तुने अमसे पहले क्री बताई कौने मोलोक तर वो मानिक क्या अर्गी है साथ जब आप अर्गी है साथ तो आपने तो जिल्फी को उठाया था यह रिडिकों के साथ तो आपने कुछ भी ना किया साथ सर्थ सर्थ, नन भीहर में एक जगा का पता लगाई पूरी अर्या को अच्छे से कवर करें किसी को आने मलें सर्थ, यह पूरा अर्या डिस्पिटर्ड प्रपरट्य में आता है यह कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था लेकिन फिलाल काम रोग दिया गया है इस पूरे चॉल में कोई नहीं रता है और सर यहां आईए सर यह देखें बिल्कुल वैसी सिमेंट की बोरिया है जैसे बोरी में में रेनुका का सर और हाथ मिले देखें सर यह यहां यहां रही है यह देखें सर बोड़ी का बचा हुआ इसा है यहां पर सर मैंने साडी की फोटो निकाल के शिवम को भीजिए उस ने चैन्सें फोटशे भीजिएरेन॥ गयार कर दितनी और तक हम बान कर चल रहे है कि लास्के कहीं को हई है दुपर लास्के कर अबग अलग अलग जगेपा कर गया हो और अकर वाड़ी के सिरस काठावा होता तो हमान सर्ग की एक सिर अलावास सिर दोनों हतो को ह meva हूँ क्यों काठावा हूँ पसर एक सुल बॉड़ी की अफिकर को है लिच के लटों के लगए भैजिए इसका इसका पती भाई है उसका झाक पाम उसका यह असलिक्यू करेंगा, तिए शर्वा हम उनको ऐसी एक लीन चिट नहीं दे सकते हैं, हो सकता है किसी सुपारी कलर का काम है, विया देखो, लाज के ओपर पान की पिक के निशान है, और सिभ लाज के ओपर निया सपास भी है देखो, दिवार को है, हो सकता है इसका कलर पान काटो है, हो अज के बात मुझे कॉशिश मत करना हो है इसमें तो बहुत काम कैश है लेकिन उसमें गहने भी है लेकिन उसमें घहने भी है नकली जेवर देका मेरा काट रही है तुँशारे गहने असली है, अब भी आपन काटो मैं ना अस्री मर्गम मैं तेकर निदासु चाहूँ सर शीवं सुबोद मिश्रा कारती किनों ने कहा कि वो पान नहीं का एक तरफ शादाब के गायब होने का केस गहरा होता जा रहा है और वहीं रेनु का मर्डर केस पुलिस अब ऐसे अग्यात इंसान की तलाश में थी जो पान खाता था और तभी एक और केस आया अज़ा बेर समिन केक्षक एल्चब शयुक्यायका है मassi मच सपना थी मच सपालाच के र यह फ्याद होता ही अज़हर डोरत आपकर इंच्व cabeça मस्तिंगात अब यह तो मैं जब उखोल कर अंदर है मलते… मलते मलते सर मैंने कभी नहीं सोचा था कि मलती इस्तरा से सुसाइट करेगी लेकिन मलती इस्तरा क्यों करेगी था पहले बहुत खुछ रहा करती थी लेकिन को रचानक पता नहीं क्या हुआ कि इसके बेहेवर में चेंज़े आने लगे वो अक्सर गुमसुंग रहा करती थी मालती क्या हुआ मुझे पताओ ना क्या परिशानी है सर उसने मुझे कभी कुछ नहीं पताये और आज देखे मालती के साथ अगर तुमने बदलने नहीं दिया अगर तुमने बदलने नहीं दिया मेरी बेटी अपनी तकलीफों में पीष्टी रही और तुमने उसको उसके हाल पे छोड़ दिया तुमारी वज़े से उसने मुझे मिलना चोड़ दी तुमारी वज़े से मैं अपनी बेटी को आकरी बदलने नहीं पादी तुमने पांचों पर पूस्ताच करने लिए का था देगिन इस वज़े से बाकी का एंकल्स को भूल जाओ के तुम्यों तुम्यों के मड़र से एक महीने पेले तक की मैंने पंदरा लोकिशन को जिरो डॉन किया था उन जगों की सीची टीवी फूटेश के नहीं याए भी तक जल्दी करो साथ सर वो सुसाइड करने ले माल्ती के कॉल रेकॉर्स में एक सस्पिचियस नंबर में जो किसी शादाब नाम की आदमी रहा है सर इनमर लखनों के एड्रस पर रेजिस्टर है लखनों पुलिस से बात हुई तो पता जला है शादाब एक महीने से गाया था गाया था गाया था उसकी बीवी ने मिसिंग कंपलेंट भी लेक्वाई लेकिन सर हैरानी वाली बात यह है कि शादाब के नंबर से माल्ती को रेसें टाइम्स में कॉल किये गये और माल्ती का पती भी शादाब को नहीं जाना है लेखना हो जाओ और शादाब के गाया वोनी की पूरी कहानी को पर में कुछ इंग नुख ले को कि पॉसमाठम रेपोट है क्छंशu को शर्प नुभांत घ् प्रिग्नेंट अब जेनुका की माने तो कहा का कि शेबं बाप नी बन सकता था कुछ प्रोब्लम पूश तो जेनुका प्रेग्नेंटी ये बात प्ता दी तुझे नहीं सर पर शायद वो मुझे बताना चाहती हो सर उससे पले उसकी मौत होई कि जब अडर वा दुख रेनुका का तब वो दो मेहने की प्रेग्नेंट थी कर यह आसा तो नहीं कि इसी ज़जे से तुन मैं साने कर सकता सर लैनुका की चरित्र पर तो मैं अग्ली उठा ही निए सकता सर बुरी बो नी थी सर बुरा तो मैं था मैंने बहुत दुखती है एसर उसे इतने कि उसने एक खुशी भी मत से लिबाटने चाहिए तेनुका तुम कहा रही थे ना कि कपड़े काम हो गया है तुमारे इसलिए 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 माफ कर दो मुझे जैसा भी हो पती हो तुमारा हु पती हो मेरे तन पे हग जटा के नोच सकते हो मुझे और मेरा तन ढखने के लिए तुमारा दिया एक कत्रा भी नहीं पहनोंगे भैंड अनुसे खोना नहीं चाहता था सर प्यार करता था उससे नहीं सर मैं इस लड़की को नहीं जानती है और जिस नंबर के आप बात करें वो नंबर कभी शादाब ने इस्तमाल ही नहीं किया लेकिन मालती कुछ इस नंबर से फोन आ रहा था वो भी शादाब के नाम पे रिजिस्टर्ट लेकिन सर वो तो एक महीने से मिस्सिंग है अखरी बार कभ देखा था उस सुबह मैं जब ओफिस के लिए निकल रही थी तो मैं ने देखा वो किसी बाइक वाले से बात कर रहा था तो थोड़ी दिल में उसी के साथ चला गया और उसके बाद ना शादाब को कुछ पता चला और नहीं वो बाइक वाले का लेकिन सर मुझे याद है कि वो बाइकर ने खाके पैंट पहने थी और वाइट कलर के शूस पहने थे और उसके बाइक भी वाइट कलर की थी तो शादाब को पहले उसके साथ कभी देखा था तो पहले तो कभी देखा नहीं लेकिन बाद में मैं जुबेर, शादाप का दोस्त, वो एक जगा पर शादाप के लिए जौब की बात की थी मैंने, लिक्न उसको नंबर मिला, उसको नंबर नहीं लगारा, कहा है वो? मैंने जुबेर के बारे में इन सर को भी बताया था सर, रेनुका ने कभी हमें नहीं बताया कि वो फ्रेग्नेंट थी पर सर, शिबम तो बाप बनी नहीं सकता कार्ति किये कहकर तुम अपनी बेहन रेनुका के चरिक पर सवाल उठा रहे हो अगर यह सचे तो बताओ, रेनुका की जिम्दगी में शिवम के लावा और कौन था नहीं, मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पड़ा सर, और शादाब की बीवी अपना किया चुपाने के लिए मुझे फसाने की कोशिश कर रही है तुम्हें लगता है कि शादाब के गाया बनेंगे पिछे बीवी का हाथ, सर मुझे इसा शक है क्योंकि उसका शादाब से जगड़ा भी हो था और अपने कलीक के साथ उसका अफेर भी था सर, रेनुका के बैगराउंड में अफेर का कोई क्ल्यू नहीं मिला तुम्हें अपने शिवम सही बोल रहा है इस बात की बी कोई गानेंटी नहीं है शिवम का डिया ने रेनुका के बच्चे के डियाने से मैश करके देख रहा होगा रेनुका कौन से मेटेनिटी क्लिनिक जाती थी यह पता लाँ सर मालती का मोलेस्टिशन जाओ जाओ यह आप क्या कहने सर वह स्माटर्म रिपोर्ट से पता चलाए कि मौस से पहले उसको सेक्शल असवल्ट के जारा था और मालती लगातार इस शादाब नाम के आद्मी के साथ टश में ती जचादा आपके इस्ग के घ्टाम के दोस्का बारे मेff अजब है किन उसमें आ आस हो कि ये ये वाद आप हमें अब बता रहे हैंitel है of अगर गयने घर में नहीं है तो बैंक लॉकर में होंगी लिगना सुभे चेक्किया तो वहां से गाया है नहीं सर लिकिन फिर भी है हा मनिशा बोलो सर नंद वेहर के पात के एक CCTV फुटेज मिली हमें जिसमें रेनुका कैप्चर हुई थी सर इस CCTV फुटेज जैनुका के मडर के साथ दिन पहले का है बाइक का नंबर विजिवल नहीं है सर एक में इस आदमी ने खाकी कपड़े पहने हैं वाइट शूस है और इसके बाइक की कलर भी वाइट है सर शादाब की बीवी आमीन ने शादाब को आकरी बाद जी साजमी के साथ जाते हुए देखा था उसका डिस्क्रिप्शिन इसके साथ मैच करता है सर मैं ये वीडियो शादाब की बीवी को दिखाने के लिए बूलता हूँ हाँ सर ये बाइक भी वही है और आदमी भी वैसे लग रहा है जिसके साथ शादाब गये थे शादाब माल्ती के केस में हमारा स्रस्पेक्ट है और ये एक ऐसे आदने से भी गनाग्टेड है जिसका रेनुबबच के साAtt करशें था इन दोनों केसिस के साथ शादाब का मिसिंग केस भी कई रहस्यों से भर गया था पुलिस इन तीनों केसिस से जुड़े एक-एक इनसान को खंगाल रही थी लेकिन उस बाइक वाले आदमी का अब भी कोई लीड नहीं मिल रही थी साथ ही पुलिस इस संभावना पर भी काम कर रही थी कि रेनुका का हत्यारा कोई पान खाने वाला होगा और पान तो रेनुका मेडम खुद भी खरीती थी साथ किया और एशा पान बनवाती थी किया में तुनकर रहान रहे जाता था पाच कोक्टेल पान देना कोटेल पान काई सा होता मीडम पान पे चुन और कथा लगा दीजिए और तंबा को डाल दीजिए शारे जो भी आपके दिपान और जब बैने उसे पूचा ताप और उनने अभिला कि वो वह किसी और के लिरे पान पैक कर juvenile दियाती है जैनोंक किसके लिए पान पैक कर वाके ले जाधी तभीया है इस पान में कथ्था चुना लगा कर वो सारे तंबा गो डाल दू सु कभी अ टेए थाए, आपके काच्छेटी बान बनाता है हाँ, मैन इसको G&M IVF Fertility Center में देखा था सर जहारी वाइफ ने वाइफ ने कंसीब किया था इत अप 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 इस IVF Fertility Center में आपकी वाइफ का दॉक्तर का दॉक्तर शेली हाँ सर रेनुका मेरे पेशन्त थी मेरे हजबंड इकांट बेर वेबी इसलिए में दोन्ट वरी रेनुका आप आई डी अफ के तुरू कंसीव कर सकते हो सर फिर उसने कंसीव कर लिया था ये बाद रेनुका के पती को पता थी अमीन वह आता था कभी रेनुका के साथ नहीं सर सर अपने खबरी ने पांट शोप का पता किया जहां से एक दूसरी ओरत सेम वैसा ही कोक्टेल पांद बनवाती थी जैसर रेनुका कौन है ओरत जो तुमसे कोक्टेल पांद लिके जाती थी सर वो पैसे लाई तो कि इस चिलर लाई है अजयाक समझ रहा हुमको मजयाक लग रहा हुँ अजया सर वो पांद मुझसे जी एनेम, हाई विए फर्टिलिटी सेंटर का वॉर्ट बर जै मंगवाता था सर मुझे ब्लाकमेल कर रहा था कि ये बच्चा मेरे पती का नहीं है किसी और का है मालती, तुम्हारा बच्चा, तुम्हारा पती का नहीं वो आई गेफ तु सिर्फ एक बहाना था दर असल तुम्हारे साथ कोई और सोया है क्या पक्वास कर रहे हो मेरे पास तु वीडियो भी है पता है ना, तो हमारे पती को दुखा दियो तो क्या होगा कहां है वो वीडियो वह तो बस वालने जूट बोलता था ताकि वह मेरे जाल में फज्दा तुन औरतों को से ब्लैटमेल ही नहीं कर दा था, बल्कि रेप भी करता था, उनका आप सारे गहने असली है, मैं भी असली मर्दू हूँ रेनुका का मर्डर का कोई प्लान नहीं था, लेकिन आखरी बर जब आई तुसके तेवर ही बदले हुए थे यह लो, 500 रुपया, इतना ही है मेरे बास बता है, तुम्हारे पटी को बठाना पड़ेगा के तुम्हारे पेट में किसका बच्टा है बता दो, तुम्हारे बारे में अभी क्यभी पूलिस को बता दूंगी हम यह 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 मैंने सुचा था रेनुका को मार कर इसके शरीर के छोटे-चोटे तुकुडे करके इधर उधर फेग दूंगा पहली बार तो मैंने उसका दोनों हाथ और सिर काट के फेग दिया कि दूसरी बार आता कि उससे पहले आप लो केस में इंवाल्व होगे थे इन ओनों को ब्लेक्मेल करने में शादाब भी तरे साथ ना नहीं सर शादा मेरा पुराना दोस्ता शादाब ने मुझे डॉक्यमेंट दे रखी थी तो मैंने उसके आईडी पर एक सिम ले लिया और माल्थी को देड़्क्रक्रक्र। साधाब को बताचला कि मैं ब्लाकमेलिंग के पैसे ओठता हूं तो बगड़ गया मुझे सब पता चल गया है यह ठीक नहीं है अगर तुम लोग की वीडियो डिलीट नी की ना मैं पुलीस को सब बता दूंगा मुझे डर लगने लगा कि वो कहीं मेरी पूल ना खुल दे तुम मैंने उसे बहाने से पुलाया और और क्रश और अपता यह लगा है मैं यह कहों तो अकर ले सकता है और कौण कौन सब्हे थे तेसमें साहब ऑई वह अई एस पुल टीटी की डॉक्टर गिलभर्ट और डोक।र शैली मेरे साथ इसमें तो डॉक्तर घिलभर्ट इन ओर टो गर्रिया करता था नहीं नहीं फिर वो अपना स्पांप दे जाता था और वहीं लोग बताता था कि किसको स्टार बना है हमारे हाँ जितने भी कपल्स आते हमें से जो भी मेल्स भच्चा प्यादा करने में इन का फिजल होते हैं हम उन्हें छूटा एश्वरत देते कि हम उनकी प्रॉल्म्ट सॉल्व कर देंगे और इलाज के नाम पर खुब पैसा पनाते हैं यहीं तुम लोगोंने माल्ती के साथ किया हां सर उसको लगता था माल्ती ने उसका ही बच्चा कंसेव किया है और माल्ती को प्रेग्रेंट करने के लिए गलिवरेट का स्पन यूज किया तुम दोनों के कहने पर जै ने उसको ब्लैकमेल करना शूट गया और जै की ब्लैकमेलिंग से तना गादरों से सुसाइट कर लिए एक जिन्दगी को जन्म देने का चांसा देकर कितनी जिन्दगियां बरबात कर रहे थे तुम लोग आई वी एफ एक ऐसी पद्धिती है जो आजकल काफी चर्चा में है एसी पद्धिती के जरिये निसंतान दमपत्ती अपने परिवार को आगे बढ़ाने का सपना देखते हैं और वो ऐसे डॉक्टर्स को किसी मसीहा से कम नहीं समझते हैं लेकिन गिल्बर्ट और शेली जैसे डॉक्टर्स और वाटबॉई जै थोड़े से पैसों के लालच में बेहत संगीन जुर्म को अंचाम पहुचा रहे थे इससे पहले पुलिस को इस रैकेट की कभी भनक भी नहीं लगी थी रेनुका, मालती और सुधा इन औरतों की जाहे जो भी मजबूरी रही हो लेकिन अगर इन्होंने एक बार भी पुलिस से संपर करने का साहस जुटाया होता तो इन्हें यूँ अपनी जान नहीं कवाने पड़ते हैं अब मैं आनूप सोनिय आप से विड़ा लेता हूं फिर मुलकात होगी राइम पेटोल सतर्ख में एक और नहीं कीस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेटोल सतर्क जयहन हुआ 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 है